पंजाब हरियाणा के हजारों किसान आज दिल्ली के लिए कूच कर रहे हैं। दिल्ली से लगती सभी सीमाओं पर चेकिंग अभियान भी जोरों पर चल रहा है और किसानों को एंट्री नहीं मिल रही है। इससे बॉर्डर एरियाज में लंबा जाम लग गया है। दरअसल किसान केंद्र के नए कृषि कानूनों का विरोध करने के लिए राष्ट्र की राजधानी दिल्ली आना चाहते हैं। हालाँकि दिल्ली पुलिस ने प्रदर्शन की इजाज़त नहीं दी है। दिल्ली से लगने वाली सभी सीमाओं पर भारी पुलिस फोर्स तैनात है और टिकरी और सिंघू समेत कई बॉर्डर्स पर पुलिस और किसान आमने सामने भी हुए हैं। प्रदर्शनकारियों को तितर-बितर करने के लिए पुलिस ने कई बार आंसू गैस के गोले दागे हैं और पानी की बौछार भी की है। एक दिन पहले किसानों ने पंजाब हरियाणा सीमा पर और फिर हरियाणा के भीतर कई स्थानों पर पुलिस बैरिकेड्स भी तोड़े थे, जिसके बाद उन पर आंसू गैस के गोले और पानी की बौछार की गई थी। हरियाणा के जरिए मार्च करते हुए उन्हें स्थानीय किसानों का साथ मिला और वे भी भीड़ में शामिल हो गए। इस बीच पंजाब के विधायक परमिंदर ढींडसा, सुखपाल खेरा और राजा वारिंग को पुलिस ने प्रतिबंधात्मक हिरासत में ले लिया है। हरियाणा के अंबाला के पास शंभू में गुरुवार को पंजाब हरियाणा सीमा से आगे एक पुल पर लगे बैरिकेड्स को तोड़कर किसानों ने उसे पुल से नीचे फेंक दिया, जिसमें कई प्रदर्शनकारी और पुलिसकर्मी घायल हो गए। शंभू सीमा के पास भीड़ को नियंत्रित करने के लिए तैनात किए गए सुरक्षा बलों पर गुस्साए किसानों ने पत्थर भी फेंके। पुलिस के अनुमान के मुताबिक दोनों राज्यों के लगभग तीन लाख किसान दिल्ली पहुंचने के लिए तैयार है। ये किसान 33 संगठनों से जुड़े हैं और संयुक्त किसान मोर्चा का हिस्सा है, जो चार सौ सत्तर से अधिक किसान यूनियनों का अखिल भारतीय निकाय है। यह सभी राष्ट्रीय राजधानी में अनिश्चितकालीन विरोध प्रदर्शन में भाग लेंगे। बता दें कि केंद्र सरकार के बनाए गए कृषि कानूनों के विरोध में पंजाब हरियाणा के हजारों किसान दिल्ली चलो मार्च निकाल रहे हैं और ऐसे में टकराव की स्थिति भी बनती दिख रही है। हालात ये है कि बॉर्डर पर भारी फोर्स तैनात है। किसान आंदोलन का असर ट्रैफिक पर भी दिखना शुरू हो गया है। पुलिस ने बॉर्डर्स पर बैरिकेडिंग कर रखी है और चेकिंग के बाद ही लोगों को आने जाने दिया जा रहा है। नोएडा, गुड़गांव और फरीदाबाद से लगी सीमाओं पर भयानक जाम की स्थिति बन चुकी है। किसान राशन पानी के साथ लेकर आए हैं। ऐसे में गतिरोध कुछ दिनों तक जारी रह सकता है।
दिल्ली हमारा हमारी राजधानी है कि नहीं है?
लेकिन कोरोना की वजह से अभी मना है मार्च निकालना, इसलिए आपको इजाजत नहीं मिली थी।
हम लोग हम लोगों को कोई शौक नहीं है मार्च निकालने का, शौक नहीं है, हम लोग मजबूर हैं। मोदी सरकार ने हमारे सिर पे जो काला कानून जो थोपा है।
जी, कृषि मंत्री ने कहा है, केंद्रीय कृषि मंत्री ने कहा है कि आप उनसे बात कर सकते हैं अगर आपको किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन है। ये कानून आपके खिलाफ नहीं है।
तीन बार हम लोग बात करने आए हैं, तीन बार हम लोग बात करने आए हैं, किसी ने हमें हम हमारे साथ बात की नहीं।